हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं आपकी एजुकेटर शिवानी चक्रवर्ती और मेरे चैनल vigyanshrotalaya में आप सभी का फिर से वेलकम है। सो, आज मैं फिर से लाइफ प्रोसेसेस चैप्टर का पार्ट सिक्स लेके आ गई हूं और आज हम डाइजेस्टिव ग्लैंड्स के बारे में ही पढ़ेंगे। हालांकि मैं आप सबसे यही रिक्वेस्ट करूंगी कि आप में से जिन्होंने भी इसके सारे पार्ट्स पहले के नहीं देखे हैं वो पहले उन पार्ट्स को देख ले जो मेरे आपको चैनल पे अवेलेबल मिल जाएगा, नहीं तो आपको आगे के पार्ट्स और आगे के या आज के लेक्चर को समझने में बहुत प्रॉब्लम हो सकती है। तो चलिए ज़्यादा टाइम न लेते हुए हम स्टार्ट करते हैं। आज हम बात करने वाले हैं एच सी एल के रोल के बारे में और यहाँ पे हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में चीज़ें मेंशन हैं। आप में से जिनको भी इंग्लिश लैंग्वेज में पढ़ना है वो इंग्लिश लैंग्वेज में नोट्स भी बना सकते हैं और साथ ही साथ जिनको हिंदी में पढ़ना है वो हिंदी में भी यहाँ से पढ़ के समझ सकते हैं। सो पर्टिकुलर आज हम एच सी एल के बारे में बात करेंगे। जैसे कि लास्ट क्लास में हमने डाइजेस्टिव ग्लैंड्स के बारे में बात कर ही ली थी, pancreas, liver and salivary glands के बारे में। आज हम कुछ डाइजेस्टिव जूस जिसको gastric juice, H C L, hydrochloric acid कहते हैं, उसके बारे में बात करने वाले हैं। सो, जैसा कि आपको स्क्रीन पे यहाँ पे नज़र आ ही रहा होगा कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो है, जिसे हम गैस्ट्रिक जूस कहते हैं, जठर रस कहते हैं, ये हमारे आमाशय यानी स्टमक में पाई जाती है। ये हमारे आमाशय के अंदर वाली लेयर में म्यूकोसा से सेक्रेट होती है और ये हमारे, हम कह सकते हैं कि हमारे जो स्टमक होती है उसकी अंदर की दीवारों से ये अंदर की तरफ फूड पे गिरती है, बाहर नहीं गिरती, अंदर गिरती है, जिससे हमारे फूड को वो क्या करती है, गला सकती है, डिजॉल्व कर सकती है, सॉफ्ट कर सकती है। ओके, साथ ही साथ यहाँ देख सकते हैं कि जो पीएच होता है गैस्ट्रिक जूस का वो बहुत ज़्यादा होता है। आप देख सकते हैं 1.5 टू 3.5, मतलब ये एसिडिक पीएच है, मतलब एसिड फॉर्म में होती है ये, ठीक है, जो सिर्फ और सिर्फ हमारे स्टमक में अंदर सेक्रेट होती है और हमारे किसी भी बॉडी पार्ट को नुकसान नहीं करती, सिर्फ और सिर्फ फूड को क्या करती है, गलाने का काम करती है, वो भी हार्ड फूड को डाइजेस्ट करने का काम करती है। इसके अलावा यहाँ पे देख सकते हैं कि convert, convert inactive pepsinogen and prorenin into active pepsin and renin. ये जो इनएक्टिव पेप्सिनोजन है या फिर प्रोरेनिन है, ये क्या है, आपके एंजाइम्स हैं। ये प्रोरेनिन सिर्फ और सिर्फ बच्चों में पाया जाता है। ये एक तरीके का ऐसा वीकर या एंजाइम होता है जो कि मिल्क के प्रोटीन को यानी दूध में पाए जाने वाले प्रोटीन को पचाने का काम करते हैं। और जैसा कि आपको पता है कि जो एक बेबी होता है उसका जो प्राइमरी फूड होता है वो दूध ही होता है, मिल्क ही होता है। तो वो सबसे ज़्यादा मिल्क लेता है, तो उसके मिल्क में जो भी प्रोटीन होता है उसको डाइजेस्ट करने का काम ये एंजाइम करता है। लेकिन एच सी एल क्या करता है, इन दोनों एंजाइम्स को, पेप्सिनोजन और प्रोरेनिन को, ये कन्वर्ट कर देता है पेप्सिन और रेनिन में। ये भी एक काम हो गया एच सी एल का।
नेक्स्ट चीज़ ये है कि जो हमारा एचसीएल होता है ये हमारे प्रोटीन को पचाने का काम भी करता है। तो ये कुछ काम हो गए जो कुछ रोल हमको यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं एचसीएल के। इसके अलावा भी एचसीएल का बहुत सारा काम है। एचसीएल जो होता है हमारे खाने में जितने भी बैक्टीरियाज यानी जितने भी जीवाणु होते हैं उसको किल करने का काम करता है, उससे इन्फेक्शन को रोकने का काम करता है। दूसरी चीज़ कि ये हमारे स्टमक में जितने भी फूड्स आते हैं उसको और भी ज़्यादा साफ करता है, प्योर करता है, शुद्ध करता है। नेक्स्ट पॉइंट में बताया जा रहा है कि a thick layer of mucus secreted by mucus gland of the stomach prevent itself from the action of gastric gland. हमारा जो पर्टिकुलर म्यूकस का चादर होता है यानी म्यूकस की जो दीवार होती है जो स्टमक के अंदर होती है वो बहुत मोटी होती है, जो पर्टिकुलर हमारे पूरे शरीर को इस तरीके के एसिड से बचाती है। सिर्फ और सिर्फ उसका टारगेट होता है कि वो फूड को गला सके। Excess acid damage gastric mucosa and cause gastric. अगर ऐसा होता है कि हद से ज़्यादा मात्रा में एचसीएल सेक्रेट हो रहा है किसी भी मरीज की बॉडी, किस, किसी भी पेशेंट की बॉडी में, तो उस कंडीशन में उसको अल्सर, ड्यूडेनल अल्सर या उसके पेट में अल्सर या आंत में अल्सर होने का खतरा होता है। अब बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक जो कि है सलिवरी ग्लैंड। सलिवरी नाम से पता चल रहा है लार, सलाइवा मतलब लार, लार मतलब थूक। हमारे शरीर में सलाइवरी ग्लैंड हमारे माउथ वाले रीजन में होता है, मुख गुहा में होता है, माउथ कैविटी में होता है और इनका काम होता है कि ये सलाइवा बनाते हैं यानी थूक का निर्माण करते हैं। और यहाँ पे आपको देखने को भी मिल रहा है कि ये जो सलिवरी ग्लैंड्स होते हैं ये अंतःस्रावी नहीं होते, ये बहिःस्रावी होते हैं क्योंकि ये आपको नज़र आता है। साथ ही साथ ये आपके ह्यूमंस में जो है यानी इंसान में ये कई प्रकार के होते हैं, यानी तीन प्रकार के होते हैं। नाम है पहले का पैरोटिड, दूसरे का है सबमेंडिबुलर और तीसरे का है सबलिंगुअल। तो ये तीन प्रकार के लार ग्रंथियां हमारे शरीर में पाई जाती है। एक हेल्दी इंसान में हर दिन 0.5 टू 1.5 लीटर तक थूक का यानी सलाइवा जिसे लार कहते हैं उसका निर्माण हर दिन होता है। ये इसका अमाउंट होता है। सलाइवा जो पर्टिकुलर जो है कई तरह के काम करता है। पहला तो ये हमारे भोजन को गीला बनाता है, सॉफ्ट करता है हार्ड भोजन को। दूसरा, हमारे भोजन में जितने भी बैक्टीरियाज होते हैं उसको किल करने का काम करता है, हमारे दांत को साफ करता है, हमारे दांत की केयर करता है, ठीक है। ये सारी चीज़ों का काम हमारे सलाइवा का होता है। तो ये हमने आज की डेट में कुछ दो टॉपिक्स के बारे में डिस्कशन किया, एक एचसीएल के बारे में और एक सलिवरी ग्लैंड्स के बारे में। आ, तो I hope आपको आज का जो ये लेक्चर वीडियो है वो समझ में आया हो। अगर समझ में आया हो, हेल्पफुल है, तो आप अपने वीडियोस, इस वीडियोस को अपने फ्रेंड्स तक बिल्कुल भी शेयर, बिल्कुल शेयर कर सकते हैं और साथ ही साथ अगर अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब बिल्कुल कर सकते हैं। फिर मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.